एक शिप था M.V.Roses जो 2750 टन एक्स्लोजिव अमोनियम नाइटरिट लेके जोर्जा से मौजामबिक जा रहा था। बीच में इंजन में कोई खराबी आ गई तो शिप को लेबनान में स्टेबल होना पड़ा। लेबनान पोर्ट आथरिटीज ने जब इसका इंस्पेक्शन किया तो इसे अन्फिट फॉर सेलिंग घुशित कर दिया। ऐसे कहीं महीने बीद गए और ये शिप वहीं स्टेबल रहा। बीच में शिप की ओनर कंपनी बैंकरप्ट हो गई। तो ना तो शिप को लेने वाला कोई बचा ना शिप के सामान को कोई लेने वाला बचा। अब शिप की हालत खराब होते रही और डूपने लगा तो लेबनान आथरिटीज ने उसका सामान उतार कर पास के एक वेराउस में रख दिया। और सोचा कि हमारी क्या प्रॉबलम है जिसका होगा आगे ले जाएगा। ऐसा करते छे साल बीद गए और वन फाइंड डे वेराउस में आग लगी और पूरा सताई सो पचास चन एक साथ ब्लास्ट हो गया। ये ब्लास्ट इतना पाउरफुल था कि इसने 3.3 मेगनिट्यूड का अर्थ को एकला दिया पूरे लेबनान में और 200 किलोमीटर दूर साइपरस तक इसके ट्रेमर्स देखने को मिले। इसे अब तक का most powerful non-nuclear explosion कहा जाता है। इसने लगबग 218 लोगों की जान ली और लगबग 3 लाख लोग बेघर हो गया। तो कहते हैं ना कभी-कभी दूसरों की problem को भी अपना समझ लेना चाहिए।